in दिनों शादीशुदा औरतों के भागने की खबरें कुछ ज्यादा ही आ रही है। कुछ ही दिनों पहले seema haider, जो शादीशुदा थी, चार बच्चों की मां थी, वो pakistan से भागकर इंडिया आ गई अपने प्रेमी के पास। उसके बाद खबर आई कि राजस्थान की रहने वाली anju इंडिया से भागकर pakistan चली गई अपने फेसबुक फ्रेंड के पास और उससे शादी कर ली। और अब एक खबर आई है बिहार से, जहां पर एक पति पत्नी हनीमून के लिए निकले, लेकिन बीच रास्ते से ही ट्रेन से पत्नी कहीं गायब हो गई। मुजफ्फरपुर के प्रिंस कुमार की बाईस फरवरी को काजल नाम की लड़की से शादी हुई। प्रिंस इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट में है और काम में बिजी रहने के चलते वो काजल को हनीमून पर नहीं ले जा पाए। जुलाई महीने में डिसाइड किया प्रिंस ने कि वो अपनी पत्नी को हनीमून के लिए ले जाएंगे दार्जिलिंग और सिक्किम। तो सत्ताईस जुलाई को प्रिंस और काजल दोनों ट्रेन पकड़ते हैं दार्जिलिंग के लिए, लेकिन अट्ठाईस जुलाई की सुबह किशनगंज स्टेशन पर जब ट्रेन रुकती है तो पत्नी पति को कहती है कि मैं वॉशरूम जा रही हूँ, जिसके बाद पत्नी लौटी ही नहीं, ट्रेन भी रवाना हो गई। पति अगले स्टेशन पर उतरा और फिर से किशनगंज स्टेशन पहुंचा। उसने पत्नी को ढूंढने की कोशिश की, लेकिन वहां पर पत्नी नहीं मिली। काजल को उसने फोन भी किया, लेकिन काजल का फोन स्विच ऑफ मिला, जिसके बाद प्रिंस ने पुलिस में कंप्लेंट दर्ज की और बताया कि कैसे रास्ते से ही पत्नी गायब हो गई। पुलिस ने अब कंप्लेंट दर्ज कर ली है और इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दिया है। जिस जिस स्टेशन पर काजोल के उतरने की संभावना थी, वहां वहां के सी सी टी वी फुटेजेस police खंगाल रही है। फिलहाल पुलिस को कोई सुराग नहीं मिला है, लेकिन पुलिस ये मानकर चल रही है कि ये मामला प्रेम प्रसंग का हो सकता है। पुलिस के अकॉर्डिंग काजल का किसी से अफेयर था, शायद इसीलिए काजल मौका देखकर ही भाग गई।